नमस्कार वेब दुनिया समाचारों में आपका स्वागत है आईए नजर डालते हैं आज के ताजा समाचार उपर फ्रांस में वीमान हाथसा 150 की मोथ जर्मन वीमानन कमपनी लुफ्थांसा द्वारा संचालित एक वीमान मंगलवार को फ्रांस में आल्प्स में दुर्गटना ग्रस्त हो गया हाथसे में वीमान में सवार सभी 150 यात्रियों की मोथ हो गई यह फ्रांस में अब तक का सबसे बड़ा वीमान हाथसा है अधिकारियों ने दुरगटना स्थल से जर्मन वींग से एरबस A320 का ब्लैक बॉक्स बरामत कर लिया है वीमान ने 144 स्पेनिश और जर्मन यात्रियों के अलावा चालक दल के 6 सदसे सवार थे बाचवास अंसद मनुस्तिवारी को धमकी बाचवास अंसद मनोश तिवारी ने दावा किया कि उनके अधिकारिक आवास पर आए एक पत्र में उन्हें जान से मानने की धमकी दी गई है तिवारी ने कहा कि मुझे 21 मार्च को मेरे आवास पर डाक से आए एक पत्र के जरिये धमकी दी गई है पत्र में लिखा है कि तुमने राहुल गांधी की आलोशना करने की हिम्मत कैसे की अगर तुम खुद को बचा सकते हो तो बचाओ मनोज इस समय वारा नसी में है और दिल्ली लोटकर शिगरे ही इस सम्बंध में पुलिस को शिकायद दर्श कराएंगे रसी पर चलकर कार्मी की नदी पार टेम्स नदी के दोनों छोड़ पर खड़े दर्शकों ने उस समय दांतों तलें उंगलियां दबा ली जब 2320 किलो की कार केवल एक इंचे रसी पर चलकर नदी पार कर गई यह कारनामा टाटा की जगवार एक्सेफ कार्मी हॉलिवूड में मशूर स्टंट में जिम डौडोल नी किया इस स्टंट के जड़िये कमपनी यह बताना चाहती है कि उनकी यह कार कितनी हलकी और तेज है स्टंट में कार को कुछ रसीयों से बांदा गया था